हमने रेप, बलात्कार ऐसे अपराधों को, संगीन अपराधों में फांसी की सजा सुनिश्चित की।
लुटी है किसी की इज्जत तो लुटा सबका सम्मान होगा। नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं National Dastak। एक लड़की होने के नाते मैं काफ़ी परेशान, हताश और निराश भी हूँ। आए दिन लगातार हमारे देश में जिस तरीके से खबरें आती हैं, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बलात्कार तो जैसे जीवनचर्या का एक पार्ट बन चुका है। हर घंटे में किसी न किसी लड़की का बलात्कार होता है और इस दर्दनाक घटना से हर लड़की को गुजरना पड़ता है। सोचिए, लगातार मंचों से राजनीतिक पार्टियां बड़ी-बड़ी बातें करती हैं, महिला सम्मान की बातें करने वाले राजनीतिक दल, लेकिन धरातल पे किस तरीके से फ्लॉप हैं, कैसे महिलाओं को आज़ादी के 75 साल बाद भी सिर्फ भोग विलास का वस्तु समझा जाता है, कैसे उनके साथ बलात्कार किया जाता है, कैसे उनको डराने की, धमकाने की, यहाँ तक कि मारने की कोशिश की जाती है। मैं बता दूं कि पहले जिस तरीके से निर्भया कांड हुआ था, उसके बाद हाथरस कांड हुआ, उन्नाव कांड हुआ, इसके बाद भी हमारे देश के हालात नहीं सुधरे। और मणिपुर 2023 का सबसे दर्दनाक घटना थी जिस पर अभी भी हमारे देश के प्रधानमंत्री या मौजूदा सरकार भारतीय जनता पार्टी इस पर कोई कठोर कार्रवाई नहीं करी। कैसे निवस्त्र कर कर महिला को घुमाया गया था। सोचिए, अपने देश में तो हालात बदतर है ही महिलाओं को लेके, लेकिन अब विदेशी महिलाएं भी सुरक्षित नहीं है। अब विदेशी जो टूरिस्ट है हमारे देश में, जो घूमने आते हैं, हमारे देश की जो खूबसूरती को देखने आते हैं, हमारे देश के कल्चर को, संस्कृति को जो पहचानने आते हैं, दुनिया को बताते हैं वो कि भारत की खूबसूरती क्या, भारत अपनी परंपराओं के लिए, प्रतिष्ठा के लिए, अपनी संस्कृति के लिए, अपनी विरासत के लिए, अपने ऐतिहासिक कामों के लिए जाना जाता है। और कैसे उसको कटघरे में खड़ा कर दिया जाता है सिर्फ एक घटना की वजह से। कैसे महिला के साथ बर्बरता होती है, कैसे महिला के साथ सामूहिक बलात्कार किया जाता है और इस पर सरकार का कोई भी ट्वीट नहीं आता। सदन के अंदर बैठी तमाम महिला सांसद वो खामोश रहती हैं। सोचिए, एक तरफ देश में सबसे बड़ी शादी हो रही है अनंत अंबानी की, मुकेश अंबानी के बेटे। सोचिए, पूरी मीडिया, टीवी, अखबार लगातार कार्यक्रमों की चर्चाओं से रंगा हुआ, लेकिन सोचिए देश के एक कोने में एक बच्ची चीख रही थी, रो रही थी, तड़प रही थी, उसके साथ बलात्कार हो रहा था और टीवी अखबार में चुप्पी है, टीवी अखबार में खामोशी है। तमाम वो महिला एंकर्स खामोश बैठी हैं जो लगातार महिला सम्मान की लंबी लंबी तारीफों के पुलिंदे बांधती है। सोचिए, लगातार देश की संस्कृति की किरकिरी हो रही है, जिसका मानना है अतिथि देवो भव, और कैसे अतिथि के साथ बर्बरता की जाती है, कैसे अतिथि को डरा धमका कर उसके साथ सामूहिक बलात्कार किया जाता है। ये खबर शायद टीवी अखबार की नज़रों में खबर ना हो, लेकिन सोचिए, महसूस कीजिए उस लड़की पर क्या गुजरी होगी, महसूस कीजिए उस लड़की के तकलीफों को ज़रा महसूस कीजिए। उसमें मैं, आप या आपकी कोई बहन बेटी होती तो क्या होता। अगर हम किसी के लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आने वाले टाइम में हमारे साथ हुई बर्बरता के लिए भी कोई आगे नहीं आएगा। तमाम लोग सोशल मीडिया पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं और सरकार से सवाल कर रहे हैं। स्पेनिश महिला अपने पति के साथ तिरसठ देशों में बाइक से घूम रही है। पूरे पाँच सालों में वह कई किलोमीटर का सफर तय कर चुके हैं, पर उन्होंने उन्हें कुछ नहीं हुआ, हर जगह वह सुरक्षित रहे। लेकिन हमारे भारत के झारखंड राज्य में विदेशी महिला के साथ गैंग रेप किया जाता है। सात दरिंदों ने मिलकर महिला के साथ गैंगरेप किया, उसके पति को बेरहमी से पीटा। ये हमारे देश के लिए बहुत ही शर्म की बात है। बलात्कारियों के लिए तिरंगा यात्रा निकालने वाले, फूलमाला से स्वागत करने वाले, ये सब तुम्हारे कुकर्मों का नतीजा है। सोचिए, अपने ही देश की बेटियों को महफूज नहीं कर पाए और अब बात इतनी बढ़ गई है कि विदेशी महिलाएं भी सुरक्षित नहीं हैं। देश के प्रधानमंत्री मंचों से कहते हैं कि महिला का सम्मान करना चाहिए और दूसरी जगह अपने ही गृह राज्य गुजरात में वो बिल्किस बानो के आरोपियों को छोड़ देते हैं। उनको बाकायदा माला पहनाकर स्वागत किया जाता है, मिठाइयाँ खिलाकर स्वागत किया जाता है। अब आप लोग पूछेंगे कि झारखंड में तो बीजेपी की सरकार नहीं है। मैं तमाम राजनीतिक पार्टियों पर यह सवाल खड़ा कर रही हूँ, तमाम महिला सांसदों पर यह सवाल खड़ा कर रही हूँ, तमाम टीवी अखबार में बैठे जातिवादी मनुवादी पत्रकारों से यह सवाल कर रही हूँ कि आप जब महिला की आबरू नोची जाती है, महिला के आबरू को तार तार किया जाता है, तो आप ऐसी खबरों पर खामोश क्यों रहते हैं? अरे महिला चाहे किसी पार्टी की हो, चाहे किसी भी जाति की हो, आप महिला की आबरू को, महिला की इज्जत के लिए, महिला के साथ हो रही बर्बरता के लिए क्यों नहीं बोलते हो? उसको किसी देश से, उसे किसी जाति से, उसे किसी पार्टी से जोड़कर क्यों देखते हो? भारत घूमने आई स्पेन की महिला से गैंगरेप, टेंट लगाकर सो रही थी पीड़िता, दस युवकों ने दरिंदगी का मामला सामने आया। भारत महिलाओं को लेकर सुरक्षा पर एक तमाचा है। समय रहते ऐसे मामलों को रोका जाए, नहीं तो आने वाले टाइम में कोई भी विदेशी महिला भारत नहीं आएगी। ऐसे मामलों को रोकने के लिए भारतीय सरकार जो विदेशी पर्यटकों के लिए अच्छी सुविधा का प्रबंध करना चाहिए। कुछ समय पहले ऐसे ही मामला रशियन महिला के साथ हुआ था। सोचिए झारखंड के दुमका में कैसे विदेशी महिला के साथ गैंगरेप किया जाता है और लड़की को बहुत ही बेरहमी से और उसके पति को भी काफ़ी ज़्यादा चोटें आई हैं और कैसे उन्हें बंदूक के दम पर उसके साथ सामूहिक बलात्कार किया जाता है। ये इसलिए होता है कि हम भारत में महिलाओं की सुरक्षा को लेकर चिंतित नहीं हैं। ये इसलिए होता है हम महिलाओं की इज्जत को किसी जाति और पार्टी से जोड़कर देखते हैं। जब तक महिला महिलाएं इस तरीके से बटी रहेंगी, गुटों में बटी रहेंगी, जातियों में बटी रहेंगी, पार्टियों में बटी रहेंगी, तब तक महिलाओं के साथ इसी तरीके की घटना होती रहेगी और ऐसे लोगों की हिम्मत और बढ़ती जाएगी। सोचिए बीएचयू जैसे कैंपस के अंदर कैसे तीन बाइक सवार लोग एक लड़की के साथ गैंगरेप करते हैं और उन आरोपियों को साठ दिन के बाद पकड़ा जाता है, वो भी इसलिए क्योंकि चुनाव नजदीक है। चुनावी मंचों से तमाम राजनीतिक पार्टियां बड़ी-बड़ी बातें तो करती हैं, लेकिन असल में वो महिलाओं की इज्जत को लेके, महिलाओं की आबरू को लेके, महिलाओं की सुरक्षा को लेके बिल्कुल भी चिंतित नहीं है और बिल्कुल भी जागरूक नहीं है। झारखंड से विदेशी महिला की रेप की घटना तो आई, लेकिन चौबीस घंटे भी नहीं हुए। सोचिए कोरियन ब्लॉगर के साथ किस तरीके की बदतमीजी होती है, और ये कोई पहली बार नहीं हुआ। सोचिए रशियन यूट्यूबर कोको भी भारत में ब्लॉगिंग करती हैं, उनके साथ भी बदतमीजी होती है, उनके साथ भी इस तरीके की घटना को अंजाम दिया जाता है। देश में ऐसी घटना को अंजाम देने वाले आरोपियों को लगता है कि अगर कोई महिला बोल्ड कपड़े पहनी है, कोई महिला जागरूक है, कोई महिला खुलकर बात कर रही है, तो वो शायद इजी अवेलेबल हो जाएगी, शायद उसको हम यूज़ एंड थ्रो की चीज़ समझने लगेंगे, शायद हम उसे टिश्यू पेपर समझने लगेंगे, शायद हम उसे सेक्स का मटेरियल समझने लगेंगे। लेकिन ये गंभीरता का विषय, सोचिए पूरी दुनिया में भारत की छवि किस तरीके की बन गई है, जबकि भारत तो अपनी संस्कृति के लिए जाना जाता है, अपनी परंपराओं के लिए जाना जाता है, जो अतिथि को देव के समान मानता है। हम ही लोग अतिथि देवो भव का नारा देते हैं और अतिथियों के साथ इस तरीके की घटना होती है और हम सब खामोश रहते हैं। हालांकि ये तीन आरोपियों को पकड़ा जा चुका है,
एक दो आदमी गिरफ्तार भी हुआ है।
लेकिन सोचिए आरोपियों को पकड़ने के बाद क्या होगा? क्या उन बेटियों को इंसाफ मिल जाएगा जो हाथरस में जान दे चुकी है? चाहे उनको इंसाफ मिल जाएगा? उन्नाव में किस तरीके से रेप पीड़िता के पूरे परिवार को खत्म कर दिया, क्या उनको इंसाफ मिल जाएगा? छोटी-छोटी बच्चियों को यौन उत्पीड़न करके मार दिया जाता है। सोचिए छह महीने की बच्ची से लेकर निन्यानवे साल की महिला तक का भारत में रेप हो जाता है और हम सब खामोश रहते हैं। हम सब अपंग बनकर सिर्फ ये सब देखते रहते हैं। हम सब जो है आंखों पे पट्टी बांधकर अंधे बने रहते हैं और हम सब बोलना ज़रूरी नहीं समझते, क्योंकि कहीं ना कहीं हम महिला के शरीर को, महिला की आत्मा को, महिला के विचारों को किसी पार्टी से और जाति से देखते हैं। सोचिए अगर आप महिलाओं की सुरक्षा को लेकर नहीं बोलना शुरू करेंगे तो आने वाले टाइम में महिलाओं को घरों से निकालकर बलात्कार किए जाएंगे, महिलाओं को घर से निकालकर उनको निवस्त्र करके घुमाया जाएगा। उसका एक एग्जाम्पल मणिपुर भी है। देश के प्रधानमंत्री भारत को पूरा परिवार बताते हैं, भारत के जन जन को अपना परिवार का सदस्य बताते हैं, लेकिन ऐसी घटनाओं पर उनका दिल नहीं पसीजता। इस खबर पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए कि तमाम राजनीतिक पार्टियां तमाम बड़ी-बड़ी बातें तो करती हैं, लेकिन महिलाओं की आबरू पर हर कोई पीछे क्यों हट जाता है। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।